Hello everyone, welcome back to your own channel study world of Vidya. और आज मैं आप लोगों के लिए जो RRB NTPC का एग्ज़ाम हुआ है फर्स्ट शिफ्ट का, उसके जीके प्लस कंप्यूटर के क्वेश्चंस लेकर आई हूँ। और जितने भी जीके प्लस कंप्यूटर के क्वेश्चंस मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगी वो 100% ऑथेंटिक होंगे, एक भी Question आप लोगों को फेक नहीं मिलेगा, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पर देख ही लिया है। इस चैनल पर आप लोगों को 100% जेन्युइन इन्फॉर्मेशन दी जाती है, एक भी वीडियो या Question आप लोगों को फेक नहीं दिया जाता। तो चलिए Question की तरफ मूव कर लेते हैं। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं एग्ज़ाम के लेवल की। जो आप लोगों का फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम का लेवल रहा था वो कैसा रहा था। तो स्टूडेंट ने जो लेवल बताया है वो कहा है कि इजी टू मॉडरेट रहा है। ये नहीं कह सकते जो फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम था वो टफ था, सिर्फ और सिर्फ इजी टू मॉडरेट लेवल का रहा था। रीजनिंग आप लोगों की नॉर्मल आई थी, उसे टफ नहीं कहा जा सकता। अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि क्वेश्चंस क्या पूछे गए थे। पहला Question था कि करो या मरो का नारा किसने दिया था। तो जो भी स्टूडेंट्स एग्जाम देने के लिए गए हैं, मुझ मैं श्योर हूँ कि 99.9% स्टूडेंट्स को पता होगा कि करो या मरो का नारा किसने दिया था। तो करो या मरो का नारा महात्मा गांधी जी के द्वारा दिया गया था। अगर आप लोगों ने महात्मा गांधी जी आंसर लगाया है तो ये 100% करेक्ट आंसर है। अच्छा, किस आंदोलन के दौरान लगाया गया था ये नारा? क्योंकि ये पूछ लिया जाता है कि महात्मा गांधी जी ने करो या मरो का नारा किस आंदोलन के तहत दिया था। तो यहाँ पर महात्मा गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत के समय एक शानदार स्पीच दी थी और इसी स्पीच में यह नारा दिया था करो या मरो का। अगला Question यहाँ पर पूछा गया था कि चंपारण आंदोलन कहाँ हुआ था। तो चंपारण आंदोलन बिहार के चंपारण जिले में हुआ था और कब हुआ था? तो ये 1917 में हुआ था। अगला Question यहाँ पर पूछा गया था टेस्ट ऑफ my life पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है। तो टेस्ट ऑफ my life पुस्तक युवराज सिंह के द्वारा लिखी गई है। अगर आप लोगों ने युवराज सिंह आंसर लगाया है तो आपका आंसर 100% करेक्ट है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि लाइक करने से आप लोगों के पैसे नहीं लगते हैं, सिर्फ हम लोगों को एक मोटिवेशन मिल जाता है कि हाँ इस वीडियो को लाइक किया गया है, हम लोगों ने इतनी मेहनत की है। तो अगला Question यहाँ पर पूछा गया था कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। ऑप्शन मुझे नहीं पता, लेकिन ये जो आपका करेक्ट आंसर है वो है डीआरडीओ।
डीआरडीओ है वह एक इंडियन ऑर्गेनाइजेशन है। अगर आप लोगों ने डीआरडीओ आंसर लगाया है तो 100% करेक्ट आंसर लगाया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था कि दिशा की फुल फॉर्म क्या होती है। तो दिशा की जो फुल फॉर्म है वो है developing initiative for social and human action. अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा था कि पेट्रोलियम में दूसरे स्थान पर कौन सा देश है। तो पेट्रोलियम के मामले में दूसरे स्थान पर जो देश है वो है सऊदी अरब। मान लीजिए अभी तो आप लोगों से दूसरे स्थान पर पूछ लिया है, फर्स्ट प्लेस पर पूछ लिया तो क्या होगा? तो जो वेनेजुएला देश है वह पेट्रोलियम के मामले में पहले स्थान पर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा था कि आगरा का किला किसने बनवाया था। तो आगरा का किला अकबर द्वारा बनवाया गया था। और कब बनवाया गया था? तो सोलह सौ चौवन में सत्ता में प्रवेश करने के बाद उन्होंने अपने राज्य के एकीकरण के माध्यम से इसका निर्माण कराया था। और आगरा का किला एक सैन्य रणनीति बिंदु और शाही निवास दोनों के रूप में काम करता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा था कि हॉर्नबिल महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है। तो हॉर्नबिल जो फेस्टिवल है, अगर यहाँ पर राज्य पूछा है तो नागालैंड हो जाएगा। अगर एग्जैक्ट प्लेस बात की जाए तो हॉर्नबिल फेस्टिवल का आयोजन नागालैंड की राजधानी कोहिमा में हर साल कब किया जाता है, किस महीने में? तो दिसंबर महीने में किया जाता है। क्योंकि इस तरह के क्वेश्चंस भी बन सकते हैं कि हॉर्नबिल फेस्टिवल किस महीने में मनाया जाता है, तो ये दिसंबर महीने में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था कि क्रोएशिया देश की करेंसी क्या है। तो क्रोएशिया जो देश है उस देश की करेंसी का नाम है कुना। क्या नाम है? कुना। अगर आप लोगों ने कुना आंसर लगाया है तो 100% करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूँगी कि अगर आप लोगों ने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे कि आप लोगों को 100% जेन्युइन इन्फॉर्मेशन मिल सके। अगला जो क्वेश्चन पूछा गया था वो क्वेश्चन पूछा था कि वायरस कौन सा नहीं है। तो ऑप्शन एग्जैक्टली मुझे नहीं पता, लेकिन जो आप लोगों का करेक्ट आंसर था उस टाइम पर वो है पाइथन। पाइथन कोई वायरस नहीं है। अच्छा, फिर पाइथन है क्या? तो पाइथन के बारे में भी जान लेते हैं। तो पाइथन एक सामान्य कार्यों, कार्यों के लिए उपयुक्त उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा है। क्या है? यह एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा था कि 1916 में कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो कांग्रेस के 1916 के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता अंबिका चरण मजूमदार ने की थी। और इस अधिवेशन में कांग्रेस को धड़ों, धड़ों गर्म दल और नर्म को एक मंच पर लाया गया था। यहाँ पर क्या किया गया था? गर्म दल और नर्म दल दोनों को एक ही मंच पर लाया गया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा था कि पक्षियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो पक्षियों के अध्ययन को ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है। अगर आप लोगों ने ऑर्निथोलॉजी आंसर लगाया है तो वो हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर लगाया है। अगला क्वेश्चन था कि ऐसा कौन सा पक्षी है जो पीछे की ओर उड़ता है? तो हमिंग बर्ड पीछे की ओर उड़ता है, इसे हम गुंजन पक्षी भी कहते हैं और ये सबसे छोटा पक्षी भी होता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा था कि कोबोल की फुल फॉर्म क्या होती है? तो कोबोल ये रिपीटेड क्वेश्चन है और ये चंपारण जो आंदोलन है ये भी महात्मा गांधी जी से एक ना एक क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में बन रहा है। तो कोबोल की जो फुल फॉर्म है वो है कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा था कि निकट दृष्टि दोष को क्या कहा जाता है? तो निकट दृष्टि दोष को हम मायोपिया के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? मायोपिया के नाम से जानते हैं। अगर आप लोगों ने मायोपिया आंसर लगाया है तो ये हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन पूछा था कि अलबरूनी किसके समय में भारत आया था? तो अलबरूनी महमूद गजनबी के शासनकाल में भारत आया था। और ये कहाँ से आया था? तो ये उज्बेकिस्तान देश से आया था। और इसका जो पूरा नाम था वो था अबू अल रेहान मोहम्मद बिन अल बरूनी। यहाँ पर एक और क्वेश्चन था, वो था प्रथम पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ था? तो जो पहला पृथ्वी सम्मेलन हुआ था वो 14 जून उन्नीस सौ बानवे को हुआ था। और कहाँ पर हुआ था? तो यह रियो डी जेनेरियो में हुआ था। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि भारत के द्वारा पहले चलाई जाने वाली बैंक का नाम क्या था? अगर आप लोगों को किसी भी क्वेश्चन में किसी भी तरह का डाउट लगता है तो कमेंट करके ज़रूर पूछें, आप लोगों के हर एक क्वेश्चन का आंसर दिया जाएगा। तो देश का सबसे पहला बैंक साल 1770 में शुरू हुआ था, उसका नाम क्या था? बैंक ऑफ हिंदुस्तान। अब वो बैंक ख़त्म हो चुका है। कब बंद हुआ था? तो 1832 में बंद हो गया था। और उनमें से एक बैंक है जो अभी तक चल रहा है, वो है पंजाब नेशनल बैंक। इस क्वेश्चन में थोड़ा सा मुझे डाउट है, शायद लैंग्वेज चेंज है। अगर आप लोगों को एग्जैक्ट क्वेश्चन पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर था लखनऊ अधिवेशन वाला, मैंने आप लोगों को बता दिया। यहाँ पर वीडियो एंड होता है। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे कि आप लोगों को इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहें। Thanks for watching the video.